Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं prashant dhawan. देखो, हाल ही में आपने काफ़ी जगह सुना होगा कि France के president Emmanuel Macron ने माफ़ी मांगी है Rwanda से। इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि प्लीज़ France को माफ़ कर दीजिए, मुझे यहाँ पे माफ़ कर दीजिए। और यहाँ पे आप देखोगे ये आर्टिकल है, French president recognises French responsibility in Rwanda genocide. सारा जो यहाँ पर इशू है ये है Rwanda genocide का। इसको काफ़ी बार कहा जाता है हंड्रेड डेज ऑफ स्लॉटर, क्योंकि सौ दिन तक ऑलमोस्ट ये पूरी genocide चली थी। और आप सोच कर देखिए इस genocide में कितने लोग मरे होंगे। टोटल बताया जाता है कि दस लाख, मतलब कि एक मिलियन लोग यहाँ पे मारे गए। नाउ कभी भी आप अगर देखो ना कहीं पर लोग मरे हैं तो नोटिस किया करो कि उस देश की आबादी कितनी है, proportionate to their population. Now Rwanda आप अगर मैप पे देखोगे बहुत ही छोटा सा देश है। अभी भी आप अगर देखो दो हज़ार इक्कीस में इनकी आबादी है एक करोड़ तीस लाख के आसपास। जो Rwanda का genocide है ये हुआ था 1994 में, उस वक्त इनकी आबादी एक करोड़ के आसपास थी। तो आप सोच कर देखो एक करोड़ की आबादी के देश में दस लाख लोग मारे गए, ढाई लाख से लेकर पाँच लाख औरतों का बलात्कार हुआ यहाँ पर। और पूरी दुनिया देखकर ये दंग रह गई थी कि 1994 में भी, तब तक आप अगर देखो दुनिया भर में न्यूज़ चैनल्स खुल चुके थे, आ, मीडिया काफ़ी फास्ट था, टेलीकम्युनिकेशन आ चुका था। ऐसे ज़माने में भी इतने बड़े स्केल पर genocide हुआ और पूरी दुनिया बस देखती रह गई। ना आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा सबसे पहले कि ये genocide हुआ क्यों, मतलब कि हर दस में से एक आदमी मारा गया पूरे देश में, इतने बड़े स्केल पर वॉयलेंस, ये genocide किया किसने था? क्या France ने लोगों को मारा? तो इसका आंसर है नहीं, Rwanda के लोगों ने ही खुद अपने लोगों को मारा। और आगे डिस्कस करने से पहले कि genocide ये हुआ क्यों था और इसका रीज़न क्या था, मैं आपको ये बता दूं कि Rwanda है कहाँ पर। सो, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत, और यहाँ पे आप देखोगे ये है अफ्रीका। Now Africa का जो बिल्कुल सेंट्रल रीजन है वहाँ पे आपको दिखेगा एक छोटा सा लैंडलॉक देश Rwanda, बिल्कुल डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के साथ में है। उसके अलावा बुरुंडी के साथ और तंजानिया और युगांडा के साथ शेयर करता है ये लैंड बॉर्डर। और यहाँ पे आपको एक लेक भी मिलेगी, लेक का नाम है लेक कीवू और राजधानी है Rwanda की Kigali. और अगर हम बात करें Rwanda में रिलीजन की, तो देखो यहाँ पे मेजॉरिटी जो है ये फॉलो करती है क्रिश्चियनिटी। क्रिश्चियनिटी के वेरियस सेक्ट हैं, प्रोटेस्टेंट, रोमन कैथोलिक, मगर ओवरऑल 90% से ऊपर जो आबादी है यहाँ पर ये फॉलो करती है क्रिश्चियनिटी। ना एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग बात यह है, आपने कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस के बारे में सुना होगा। जो देश एक समय में यूनाइटेड किंगडम के गुलाम थे उनका एक ग्रुप है कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस, जहाँ पे आपको Sri Lanka, Bharat, Australia, New Zealand, Canada, South Africa, ये सब देश मिलेंगे। Rwanda भी कॉमनवेल्थ कंट्री है, मगर यूके ने कभी भी Rwanda को नहीं कब्जाया। Rwanda के जो कॉलोनाइजर थे, मतलब कि जिन यूरोपियन पावर्स ने Rwanda पे कब्जा कर रखा था, ये थे जर्मनी और बेल्जियम। तो Rwanda एक्चुअली इतिहास में बस दूसरा देश है मोज़म्बिक के बाद जो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का पार्ट है, इवन दो कभी भी यूके ने इस पर कब्जा नहीं किया था। नाउ अब बात करते हैं Rwanda में डिफरेंसेस के बारे में कि कैसे यहाँ पे लोगों ने एक दूसरे को मारा।
देखो, Rwanda में जो मेन डिवीजन है वो है एथनिक ग्राउंड पर। एथनिक बेसिस पर यहाँ पे तीन मेन आपको ग्रुप मिलेंगे। एक है हुटू ग्रुप, ये 85 परसेंट है पूरी आबादी का। फिर है टूटसी ग्रुप जो है 14 परसेंट टोटल आबादी का। फिर लास्ट में है 1 परसेंट ट्वा ग्रुप। Now historically आप अगर देखोगे तो हुटू ग्रुप और टूटसी ग्रुप में बहुत वायलेंस हो चुका है और पिछले सौ साल में आप अगर देखो तो दोनों ग्रुप्स में जो डिफरेंसेस हैं, जो नफरत है, ये लगातार बढ़ी है। नाउ इसका रीज़न क्या है? रीज़न देखो बहुत सारे हैं। जब Rwanda पे राज करते थे जर्मनी और बेल्जियम, उस वक्त जो यहाँ पे कॉलोनाइजर थे, यूरोप के जो यहाँ पे कॉलोनाइजर आए, इन्होंने ये इंश्योर किया कि यहाँ पर जो माइनॉरिटी है, तुत्सी कम्युनिटी, इनकी मोनार्की काम करे, मतलब कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है ये हमेशा इनके हाथ में हो, जो भी बेहतरीन एजुकेशन है, एम्प्लॉयमेंट है, ये इनको मिले। ये जर्मनी और बेल्जियम ने बहुत ही सोच समझ के किया था ताकि एक बंटवारा खड़ा हो जाए, एक जेलेसी की भावना जागे और कम्युनिटीज़ आपस में लड़ना स्टार्ट कर दे। तो ये इनकी डिवाइड और कॉन्कर स्ट्रेटजी का पार्ट था कि कभी भी इनको इकट्ठा मत होने दो, इनको एथनिक ग्रुप्स में बांट के रखो, आपस में लड़ते रहेंगे। और फिर देखा गया कि 1959 में बहुत ही बड़े स्केल पर दंगे हुए हुतू और तुटसी ट्राइब्स के बीच में। Now since हुतू आबादी में ज़्यादा हैं तो इन्होंने यहाँ पर तुटसी ट्राइब के करीब 20-30 हज़ार लोग 1959 में ही मार डाले। और तब से लेकर अब तक आप अगर देखो तो हमेशा छोटे मोटे दंगे दोनों ग्रुप्स के बीच में काफ़ी बार हो चुकी है। नाउ यहाँ पे आप पूछोगे कि हुटू और टुटसी में कुछ डिफरेंस है, मतलब लुक्स का, लुक्स के हिसाब से या फिर आप कह सकते हैं लैंग्वेज के हिसाब से, खाने पीने के हिसाब से। तो मैं आपको ये बता दूं, सबसे ज़्यादा आयरॉनिक बात तो ये है कि दोनों में ना के बराबर डिफरेंस है। मैं आपके सामने अगर कोई हुतू आदमी रख दूं, कोई टुटसी ट्राइब का आदमी रख दूं, आपको कुछ डिफरेंस दोनों में लगेगा नहीं। कहा जाता है कि टुटसी ट्राइब के लोग थोड़े से ज़्यादा लंबे होते हैं, मगर इसका कोई प्रॉपर साइंटिफिक एविडेंस, कोई डिटेल स्टडी हुई नहीं है। बाकी आप अगर देखो लैंग्वेज ऑलमोस्ट सेम है, खाना पीना भी सेम है, बस आप कह सकते हैं उनकी जो आइडेंटिटी है कि वो किस ट्राइब से आए हैं, उनका इतिहास क्या है, वो थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंट है। तो खैर, जब Rwanda को आज़ादी मिल गई और इनके पहले इलेक्शन हुए 1961 में, तब से लेकर अब तक जो हुतू ग्रुप है इन Rwanda, इन्होंने ये इंश्योर किया कि अब ये राज करेंगे पूरे देश पर, क्योंकि बहुत लंबे समय से एक इनके मन में कड़वाहट थी कि ये तुटसी ग्रुप के लोग इतने कम है आबादी में, ये हम पे राज कर रहे हैं, सारी बढ़िया पोस्ट, बढ़िया जॉब्स, एजुकेशन सब इनको मिलती है। तो हुतू ग्रुप ने ये इंश्योर किया कि इनके पॉलिटिशियंस ही पावर में रहे। ऐसे टाइम में क्या होता है कि एक ग्रुप का बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हैं इमोशनल रिलेशन जुड़ जाता है अपने लीडर के साथ, क्योंकि उस लीडर में वो देखते हैं अपनी महत्वाकांक्षाएं, खुद को देखते हैं कि ये आदमी हमको रिप्रेजेंट करेगा, ये आदमी हमको जस्टिस दिलवाएगा। नाउ अब 1994 में क्या हुआ, ये मैं आपको थोड़ा सा शॉर्ट और मैं इजी टू अंडरस्टैंड वर्जन बता रहा हूँ। बीच में और भी कुछ चीज़ें हुई थी, सिविल वॉर चल रही थी Rwanda में, मगर उसका इतना बड़ा रोल नहीं है genocide में। मेन मैं आपको जो पॉइंट्स है जिससे आप समझ पाए पूरी कहानी, वो मैं आपको भी बता रहा हूँ। 1994 में क्या होता है कि अचानक से जो एयरप्लेन था जो कैरी कर रहा था Rwanda के उस वक्त के president को, ये शूट डाउन कर दिया जाता है और ये प्लेन क्रैश करता है और Rwanda के जो उस वक्त के president थे हाबियारीमाना, ये उसी वक्त मर जाते हैं। अब ये जो president हाबियारीमाना थे, ये ऑब्वियस सी बात है, ये हुटू ग्रुप से बिलोंग करते थे। इनकी मौत पे पूरा Rwanda का जो हुटू ग्रुप था वो बहुत रोया, क्योंकि ये लोग देखते थे खुद को इस आदमी में, इनको लगता था कि ये आदमी जो हुटू ग्रुप है उसको वापस दिलवाएगा एजुकेशन, वापस जॉब्स दिलवाएगा। और इवन जो बड़ी इंटरनेशनल पावर्स है, फॉर एग्जांपल France और इसराइल, ये भी इसको सपोर्ट करती थी। तो जब इसकी यहाँ पर मौत हुई, प्लेन यहाँ पे क्रैश हो गया, तो जो हुटू ग्रुप्स थे यहाँ पे Rwanda के, वो ये सदमा सहन नहीं कर पाए और इन्होंने यहाँ पर ब्लेम डाल दिया इस सब का टूटसी ग्रुप पे कि इन लोगों ने ही यहाँ पर प्लेन को शूट डाउन किया होगा। जो टूटसी ग्रुप के लोग थे उन्होंने कहा कि हमने ऐसा बिल्कुल नहीं किया, हमारी यहाँ पर कोई इन्वॉल्वमेंट थी नहीं। अब प्लेन किसने गिराया, कौन रिस्पॉन्सिबल था, ये कुछ क्लियर था नहीं, मगर जो सदियों पुरानी एक राइवलरी थी ये वापस फिर से जाग गई। और हुटू सेंस यहाँ पे 85% आबादी के थे, इन्होंने बड़े स्केल पर टूटसी जो ग्रुप है उनका कर दिया genocide. सीधा सीधा उनके लोगों को घरों से बाहर निकाला गया, ओपनली सड़कों पे उनके सर काटे गए, कई लोगों को मार के कहाँ पर फेंक दिया गया आज तक पता नहीं लगा, उनकी डेड बॉडीज आज तक नहीं मिल पाई। और सबसे देखिए सैड बात यहाँ पर यह भी थी कि कई टूटसी ट्राइब के जो लोग थे ये एक बार को जब इतना ज़्यादा डर गए, इनके आसपास इतना खून खराबा हो रहा था, इनको भागने की जगह चाहिए थी, तो कई लोग यहाँ पर छुप गए चर्च में। इनको लगा चर्च तो भैया सबके लिए बराबर है, चर्च में कोई वायलेंस नहीं करेगा। मगर क्या हुआ कि जो यहाँ पर प्रीस्ट थे चर्च में, इन्होंने भी यहाँ पे मारना शुरू कर दिया टूटसी ट्राइब के लोगों को, और बाकी जो हुटू ग्रुप के लोग थे उनको बता दिया कि यहाँ पे टूटसी ग्रुप के लोग यहाँ पे हैं, इनको मारना शुरू कर दो। और कई बहुत ज़्यादा ख़राब दृश्य आए जहाँ पर चर्च भरे हुए थे लाशों से। तो देखिए Rwanda Genocide एक मैं कहूँगा डिजास्टर है ह्यूमन हिस्ट्री में। ह्यूमैनिटी को खुद पे शर्म आती है जब भी ऐसे जेनोसाइड्स को हम देखते हैं। ना यहाँ पे आप पूछोगे इस सब में France की क्या गलती थी? देखो France की यहाँ पे गलती निकलती है कि ये बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल में थे of the Rwanda government, almost Rwanda government इनकी पपेट ही थी। तो ये लोग चाहते तो genocide रोक सकते थे, मगर इन्होंने कुछ किया नहीं। और 2021 में, अप्रैल 2021 में Rwanda की सरकार ने अपनी स्टडी कंप्लीट भी कर दी थी इस पूरे इशू को लेकर, और इन्होंने यहाँ पर ये बोला, France ने उस वक्त इंटेंशनली कुछ नहीं किया। उस वक्त France ने ये सोचा कि जो president हम बैक कर रहे थे उसको जिन लोगों ने मारा है उनको मरने दो, कुछ मत करो। तो France एक्चुअली कहा जाता है कि ये genocide रोक सकता था, मगर इन्होंने बहुत ज़्यादा इनडिफरेंट बिहेवियर रखा। और यहाँ पे आप देखोगे ये रिपोर्ट का आर्टिकल है कि France ने एनेबल किया था 1994 Rwanda Genocide को। तो इसलिए Emmanuel Macron यहाँ पर गए और इन्होंने Forgiveness यहाँ पर मांगी Rwanda के लोगों से कि जी हाँ France का रोल था यहाँ पे, Rwanda Genocide में France का रोल था, ऑब्वियसली France ने लोग नहीं मारे यहाँ पे, Rwanda के लोगों ने ही अपने लोग यहाँ पे मारे, मगर ये आ, कुछ कर सकते थे इस genocide के बारे में। डेफिनेटली अगर France इंटरवेंशन करता तो काफ़ी कम लोग यहाँ पे मारे जाते। अब यहाँ पे आप देखोगे सीएनएन का आर्टिकल है कि Macron ने यहाँ पे Forgiveness तो सीख करी है मगर अपोलोजाइज नहीं किया, apology नहीं करी। इसका आप अब यहाँ पे आप कहोगे फ़र्क क्या होता है? देखो Forgiveness होती है द एक्ट ऑफ पार्डनिंग, तो Forgiveness यहाँ पे Rwanda के लोग दे सकते हैं France को। France यहाँ पे apology नहीं मांग रहा। apology करना होता है कि जब आप अपना जो दोष है ये ओपनली आप एक्सेप्ट करते हो और रिग्रेट यहाँ पर दिखाते हो, रिमोर्स दिखाते हो। apology एक्चुअली ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल एक वर्ड होता है compare to forgiveness. Forgiveness सीख करना थोड़ा सा आप कह सकते हैं लाइट होता है कंपेयर टू एन apology. और इसलिए यहाँ पे Macron ने ये कहा है कि हमको मतलब France के लोगों को प्लीज़ गिफ्ट दे दो Forgiveness का। Rwanda के लोगों को कहा है कि जो भी पुराने आपके मन में कुछ कड़वाहट होगी, कुछ आपके मन में अगर हमारे प्रति गुस्सा है genocide को लेकर, वो सब भूल जाइए और हमको प्लीज़ यहाँ पे Forgiveness दे दो। और ये जेस्चर देखो बहुत ज़्यादा स्पेशल है। आप सोच कर देखिए, पाकिस्तान ने अपने लोगों पर क्या अत्याचार किए थे 1971 genocide में, अपने खुद के लोग मार डाले बहुत ही बड़े स्केल पर। आज तक वो लोग यहाँ पे एक्सेप्ट तक नहीं करते इस genocide को। और अगर कोई ग्रुप इस genocide की बात भी करता है, कोई वेबसाइट भी ओपन करता है 1971 genocide से रिलेटेड, तो पाकिस्तान उस ग्रुप को कहता है कि ये वेबसाइट बंद कर दो। वेराज France ने इस genocide में इवन दो इनका कोई डायरेक्ट रोल था नहीं, फिर भी इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि we ask for your forgiveness. और जो इनका ये जेस्चर है, इसी वजह से आज के समय France के president की काफ़ी तारीफ भी हो रही है इंटरनेशनली। दुनिया में इनकी डिप्लोमेसी को लोग सराह भी रहे हैं कि इन्होंने बहुत ही सही तरीके से ये इशू हैंडल किया है और इससे Rwanda और France के रिलेशंस वापस मजबूत हो सकते हैं। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आप परचेज कर सकते हो Unacademy से क्वालिटी कोर्सेज। लाइव कोर्स यहाँ पे आपको मिलेंगे, आप क्लासेस देख पाएंगे फ़ोन पे, टैबलेट पे, कंप्यूटर पे, anywhere you want. Simply जाओ Unacademy.com पे या फिर Unacademy की ऐप पर, क्लिक करो अपने एग्जाम पे। फॉर एग्जाम्पल आप अगर प्रिपेयर कर रहे हैं for SSC, click on SSC, get subscription और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं 12 मंथ का course for just 542 rupees per month. मगर ये प्राइस ही पे मत कर देना, यूज़ करिए यहाँ पर कोड PD10 और प्राइसेस और ज़्यादा कम हो जाएंगे। The prices will fall once you use the code PD10, so use the code and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.